पहले बात करेंगे हम लोग source of energy की यहाँ उसके बाद ही इसका नमबर आता है अब जैसा कि यह है किस में है यह इसके nuclei में और nuclei का यहाँ पे effect का यूज़ ओर application का यूज़ ओर तब जाके हमको इस type की energy क्या हो रही है निकल क्या रही है source of energy का मतलब है source of energy का मतलब है कि वह source जहां से हम energy का उप्योग कर सके जैसे एक्जाम्पर तोर पर अगर बात करो हाइडल पाउस्टेशन जहां से पानी तर्वाइन पर गिराते हैं तर्वाइन घुंगता है और जनेटर नाचता फिर विज़ी तो इस होती है थर्मल पाउस्टेशन जहां प जिसको कोईला अपरे उपकरते हैं नहीं एक इंडिया में ऐसा हो गया तो बिजली विभाग को बेचने की गौर्रमेंट जाना है कि कोईला कम होते जा रहा है कि वह आठ हक्तों कोईला बचा हुआ है ऐसा कुछ न्यू जाया था ना अफ गया करते हैं यह कुछ अफवाई ह अफ़ी हो रहा है वह फिफ्टी तु सेवेंटी परसेंट हो चुका है तो अफ्रवचा हुआ है वह भी कतम हो जाएगा फुल प्रावेट हो जाएगी इसलिए हरताल पे बिजी नहीं रही है हमों तो सर्विस अच्छी हो जाएगी बहतर हो जाएगी ठीक है ऐसा हट जगह आपके बसक्राइब एक मुह है और वहां पे सौव मुह है आप सही है अपने जगव पे लेकिन वहां पे आप सौ लोगों के सामने आप जूटे हो जाएगे कि कहने का मतलब समझे थोड़ा सा बात आपकी साही है कि आपका जो सब चीज क्या विवस्था अच्छी हो जाएंगे फ्राइबिट में लेकिन फिर वो काम चुरह कैसे होगी इस अब देहातों में एक फिस्ट लैट मिलती है वहां पर फिर नॉर्मल टाम लाइक मिल लाइगेगी वह जो लाइट किसी और को बेच है सब दूश्रे ब्लैक में कर रहे हैं जो फिक्टर वाले होते हैं करते हैं सब करते हैं सब इतनी इलेक्रिसिटी और छे से बारा वज़े तक लेक्रिसिटी नहीं है हम वहां से केवल एक घंट रेशी दें बागी पांच घंटे हम किसी इंडस्ट्रियर को देते हैं इसमें जो देने माला क्या लगा कुछ नहीं तो मेरा कितना बहुत जाता इस इस कॉल्ड बहुत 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 सारी चीज़ है यह टोटल का टोटल है क्लीन फ्यूल ऑफ एनर्ची अलब कि जब भी हम इसको यूज करते हैं तो इससे पोल्यूशन नहीं होता है जैसे बाकी दूसरे पोल्यूशन होते हैं जैसे ऐसे आपको कहते हैं नुक्लियर पूलूशन चुक्रत जैसे इसके अंदर आपने कोई उपियोंग किया है और प्रयोग करते क्या हुआ कि पूरी तरह उपियोंग तो करनी हमारे पास फुल्स पोटेंशल नहीं उसको कंट्रोल करने की фильм को और इस बजाय से हम स्थाटी परसेंट फॉर्टी परसेंट पर्सेंट पर प्रणाइब और वहां ब्लास्ट हो जाएगा और बहुत दूर तक हो जाएगा तो इस वाज़े से कंडिशन यहां पर आपके एक बाद नूट्रॉन ओपेन एर में आ गया तो फिर सबको तोड़ेगा अच्छा हां फिर ऑक्सिजन को भी तोड़ेगा नाइट्रोजन को भी त करें तो यह हमारे पास सबसे पहले इसको इसको दो फेज बात करते हैं एक पर यह है और एक तो पहले फेज में चर्चा करें इसको तीन करता है इसको बनाते हैं हम लोग बहुत ही ठोस तो इसको बनाते हैं हम लोग बहुत ही ठोस है मिटेरियल से यहीं कॉंक्रीट का चेमबर बनाते हैं इसमें लोग सिमेंट बालू च्ट के लगाके जब पढ़िया सा टाइट दिवाद करते हैं फिर उसके अंदर हम लोग इस चील की अभी रेडियेशन जा सकता है फिर उसके अंदर इस्टील की प्लेटिंग करता हैं बढ़र जैसे कि पूरी तरह अंदर से पूरी तरह इस लगा दिया फिर इस रूं को बाहर से इस्टील से कवर कर दिया ठीक है फिर वहां पे लेड का भी प्रयोग करता है लेड रेडियेशन को अपने अंदर से पास होने नहीं देता है नहीं बाहर नहीं निकलने देगा जैसे श्टील के उपर आप उसको कोटिंग कर दोगे तो जैसे अलफा बड़े नगल के आने कोशिश करेगा श्टील से लेकिन लेड से टकड़ा के फिर अंदर दिरा जाए तो ऐसे बनता है हमारा एक बार जब चैंबर क्रियेट हो जाए चैंबर जहनाफe मैजए करता है चावर्ण के उपर स्लू मूविंग न्यूट्रों कि क्या करते है बंबार्डमेंट करवाता है तो एक बन गया तुमारा क्रिप्टाउन और एक बन गया बेरियूम और हमको बस हीट से मतलब है फिर इसके साथ तीन न्यूट्रों निकलेंगे एक्स्ट्रा एक थेन छोड़ा तोड़े उसके बाद तीन थेन निकलेंगे उसमें से वह भी स्लो मूविंग होंगे अब सोचो अगर वो फिर जाकि बैरियम आजर्ट तर्ण निकलेंगे तो फिर तोड़ेंगे इसी वज़़से यह बहुत ही डिंजरस इस एक इसलिए इसको बहुत ही सेफली क्राइब गिंगा तो यह हो गया उसकी पाइ जानते हो फीड रोड में से जब हमने बंबार्म प्राल गर धीया और यो को आप करने के लिए मैंलब कि वह जो पूरा फीजण चैम्बर के अंदर जो रिक्शन हो रहा है है जो रेशन बता है ने हमने कि यूरेनियम को जब हम स्लो मुवी नियूट्रों से तक्रमाएंगे तो बैरियम क्रिप्टॉन प्लस तिन नियूट्रों प्लस वार्स वार्स एमाउंट आफ एनर्जी यह सारी चीज़ें निकलेंगी तो इन सब चीजों को कहीं ना कहीं चैंबर म तो उस चैंबर में वाले के साथ हम और भी करते हैं जैसे अगर एक बार रियक्टर स्टार्ट हो गया तो हम फिजिकली उसके अंदर कोई भी हस्टशेप नहीं कर सकते हैं जाके अंदर घुश के अटम वानिका के लेते हैं बाहर बार कोई हाथ में रह जाएगा सब कुछ हम बाहर से ही systematically computerly उसको क्या करते हैं तो देखिए बाहर में उसके संग और भी दो क्या है तो एक होता है आपका moderator और एक होता है आपका मौौहर का मतलब होता है ना है सब्सक्राइब करते हैं या तो इस रहाता है या तो गताता है तो इस उसको बोलते हैं जब एक बार गाड़ी स्पीड में आती है और हम हुआ क्थ दीखते हैं कि अब यह सकता है तो वहाँ पर पर करते है ब्रेक्स का और yah कि एक बार कर दिया तो हम करने के लिए एक थे बचेगा फिर वो तोड़ेगा फित्ती निंगलेगा फित्ती दोठे खीश देंगे तो एक थे चुपस छोड़ते हैं ताकि एक ही एक ही एक बार में क्या करें अब कंट्रोल रोड्स और यह मॉडरेटर यहां पे कुछ में पर यहां पर करते हैं तो मॉडरेटर के तो पर किसका प्रयोग करते हैं कि इसका करते हैं लोग डी टू ओ और कोई है ग्रेफाइड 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 तो में इन में से क्यों बस एक याद रखेंगे यहां मैं काफिए बस डी टू ओ यह फिक तो डी टू मने होता है हमारे उपयोग किसी तौर पर नहीं कर सकते हैं हो गया अब डी टू का प्रयोग डी टू करता क्या है कि यह जो रियक्शन होता है ना उसको अपने अंदर होल्ड कर लेता है जैसे मांचों होना कि जस्ट सपोज कि आपको सिंपल प्लेन पर दोड़ाया जाए तब दोड़ो तुरंत उठाके रेत डाल डीये जाए आपकी स्पीड क्या हो जाएगे यानि की आप ही हो आप हो रियक्शन अब फिब्रॉर्ड सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि सिस्टम बनें वहां पर कंपूटराइज है तो अगर रियक्शन तीज हो रहा है तो बढ़ा देंगे तो जितना ज्यादा यह फ्यूज लॉड उस डीटो में डूबे रहेंगे उतना स्लो हो जाएंगे में और उभरने लगेंगे सब में तो यह हो गया बीटेश उसके संट्रों रोंड जो की मिट्रों क्या कर लेते हैं ही खेंalth भूर भूर और यह क्या करते हैं तो तीन न्यूट्रों लोंगे तो दो टे हो जाएंगे अब अकेला चाहिए और अकेला चन्ना कभी भार नहीं फोर्ज सकता कि असे कहावत है न कि अकेली आदमें कोई कुछ नहीं कर सकता है लिए कुछ नहीं कर लेंगे इस लुन कर देते हैं हम ये खिर वह ख जाद हो जाएगा तोड़ेगा इसे मान चलो कि हर जगा हर जगा कपल कपल चल रहे हैं समय आई रहा है सीजन और तीन दोस्त हैं अब तीनों के पास कुछ नहीं है तो क्या करेंगे दूसरे के बिगाड़ेंगे ना खेल खेले खेले भीगाड़ा है की नहीं सबने करेगा था टूर के फिर यह करेगा है कि अग्यां निकलता हुआ एकदम निकलेगा कोई भी चीज़ तूरती है चो अनर्जी नहीं निकलती है सोचो तुम्हारा भी टूटेगा तो इनर्जी निकला रूप जाओ पहले दोस्कों नैसे होगी है सब कटी पता हो गया है इसे आप बोले वह ब्रेक की तरह काम करता है तो फिर जो बोरॉन से बोरॉन टरा किराएगा तो फिर एनर्जी रिलीउस तो काम कैसे हुआ पर वह दो भॉले है ना कि यह दो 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 नेटान फिर वह बम बांडमेंट होगा थी यह वाली बात कि जानते हो आपने बुरान होगा हमने अघुक्षाव बांडमेट होगा कि जब भी uranium तो बैरियाम और क्रिट वे टूटेगा और आपने बुरह मोर्ट में निमागे बैरियाम था तो मैंने बुला कि होगा बैरियाम बी क्या होगा तो अच्छा क्लियर करो क्रियर करो बॉरॉन को फॉर्दर नहीं तुरा जाता है उसकी वह प्रॉपर्टी नहीं है कि कोई भी एर्यूगर न थुखरवा का तोड़ दे उसका क्योंकि इस्ट्रोंग रिलेस्टन है क्योंकि जो बॉरॉन है ना उसका एक्टामिक नंबर हाइड्रोजन हिलियम लिथियम बेरिलियम बॉरॉन कब आता है पाइडिंग इनर्जी ग्राफ पे जाओ तब इनर्जी ग्राफ में कारबंस मीचे ही नहीं कारबंस नीचे तो क्या होगी इस्टेवल्टी तो इतना असान ने कोई भी एर्योंकि चला जाएगा नहीं सबका नहीं प्रॉपर्टी की बात अब यहीं पर कर दोगे न कहीं अच्छा और फिर कहेगा दूसरा अरे बहुत गरीबन ले जो अरे कुछ भी कर सकता है अरे कारबंस एर करता है ना दोनों काम करता है वो तो इन से कहेगा इसी बितारा दुकान की चाहिए अब वहीवाला प्रोपर्टी क्टेमियम भी सो करता है वरोन अदी प्रोपर्टि किस पेंटावैलेंट नाइट्रोजन की फैमिसे बिलाओं करता है क्याडमियम करता है सब्सक्राइब देखो थोड़ा सब्सक्राइब नहीं हो उसमें नहीं आता देखो इस्केंडियम वैनेडियम और उसके बाद हमको याव सब्सक्राइब नहीं है क्रोमियम है क्रोमियम है जिंक है कॉपर है आयरन है निकल है कोबाल्ट है यह लाइन में है इसी लाइन इतना गवर करो हाँ कैडवे मेटल और वराउन इस अल्सु अल्सु मेटल तो दुनों मेटल्स है और यह नाइट्रोजन की फैमिली से बिलॉंग करता ना तो तो रहां क्या है यह बुरॉंग में कितना था अरे पेंटा वैलेंट है पूरूंग तो नौम फाइब कैसे हो जाएगा आरे स्कॉरी हाँ तू कमा थ्री तू कमा थ्री एक पिसे मैंस करेगा तो फाइट नहीं करेगा आए रूस करेगा पूर अचा वीडियों का नास्क वोदिया इस लिए फोड़ा से अलुमनियूम फैमिली का है तू कि आकरी में क्या होता है तीन होता है नाइट्रोजन में तो आकरी में कितने होते हैं इसलिए फ्रासा कर पड़ी हुआ ठीक है उसको दूर कर लेंगे हम लोग क्लार हुआ है तो बोरोन इस अलमेटल तो यह दोनों हैं अब कंट्रोल और किसे प्रेयोग होते हैं सिंपल अभी कोई डाउट है इसके उपर बोल लो जैसे जैसे कहना कि यह वाले यह कटपुतली है अपने हाथ में जो बाहर साइंकिस बैठे हैं जो रिसर्चर बैठे हैं सब तो देखा गया कि तो बस दो को ही निकालते हैं सब तो यह यह क्या है एड़ेस्टेबल है तीन प्रोडूस हुए तीनों ऐसे लाइन्स जा रहे हैं दू टप पर उठा लिए सब यह क्या होगा बच गया है तो क्या होगा कि खशब लड़का है भी यह बतो तीनों जाएगा तो क्या होगा कई को ब्रेक हो जाएगा कई को ब्रेक और को पर यह निदो बहुत तारे लोगरों लगेंगा महा पर की जगा पर उनसब कौन चुप करेगा अब एक दम कहेंगा पिछड़ा प्यार भूलाने के लिए आप आप इसके पाउडर जयो है मार्गेटिंग एडवाइजस इस चैम्बर में किसी को दिक्कत हम लोगों ने काफी तोड़ा फोड़कर लिया और वास्ट अमांट आफ एनर्जी प्रोड़ीस कर दिया अब दीखो यह जो यहां पे होता है यह वाला इस चैम्बर से इस चैलेज़ चैंबर है तो यहां पर होता है इसमें एक लिक्विड सोडियूं इसके अंदर क्या होता है लिक्वीड सोडियूं जिसको कुलेंट के तरफ प्रयोब करता है कुल का मतलब दो चीजे होती है वहां से हीट को निकाल लेना और दूसरा यही है जैसे कुलेंट का समझते ठंडा करना थंडे करने का पीची का राज क्या है वह दो तरह का वहीं बताया हूं यहां पर यहां से होते हुए यह प्रइब धचिकी और यहां से पास होगा अब यह जो यह चैंबर है लोगे ये चैंबर में पानी भरा हुआ है और नॉर्वल पानी की पाई हो किया गुजरे की पानी है और यह फीर यहां पे यहां पर हो जाएगा और फिर यह लिक्विट जो रहेंट है जो लिक्विड सोडियम है वह ऐसे होते हुए अब इतने दूर तक पाई से पास करेगा तो खुद वह हीट जितना होना चीज़ था उससे क्या हो जाएगा तैंपरेचर क्या हो जाएगा तैंपरेचर अब देखो यहां से फिर यह सोडियम कुलेंट जो होते पंप के जाएगा तो यह जब तक चलता रहेगा तब तक यह गरम घर्म खेलते रहेंगे तो समय होगे सेकेंड फिज में जब यह पानी गरम और भाब बना तो भाब बन के यहां से निकलेगा आउट होके तिक यहां से आउट हुआ और यहीं पर क्रिएट करते हैं लोग प्रेशर नैप्स क्वाइन के ट्रवाइन के और प्रेशर तूरांस loaf किया सब्सक्राइल नाचेगा ज़ा है उसके संग्क्राइन किगए अब जनरेटर का जो अर्मेचर हो भी नाच के यहां से प्रोड्यूस करेगा क्या और यह जनरेटर एसी होता है तो यहां से एसी प्रोड्यूस करता है कितना 6600 बोल्ट और 6800 बोल्ट बिजली यहां से आते हुए ठीक है और यहीं से अगर हमारे घर तक आएगी तो हमारे यहां बस वह बल्ब के इलिमेंट लेगा और बिजली आई है लेकिन यहां पर हम लगाते हैं इस चाचचट सो बोल्ट को कनवर्ट कर देते हैं एक लाख बतीस हजार बोल्ट और उसके बाद कई सारे से इस टेप डाउन इस टेप डाउन इस टेप डाउन और गॉत्नम इत्वा थीक है अब देखो यहां से यह घुमा डिया गूमाने के बादा जिसे घुमेंगा तो इस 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 तेम्परेश्र हो जाएगा डाउन आजब दाउन हो तो कणनोट हो जाएगा वैपर से पाणी यानि कंडेंसेशन हो गया यानि वह पानी भना नहीं कि फ्रीजब्राइब पानी अभी गर्म है लेकिन वह पानी बन चुका है अभी लिक्विड में आ गया अब वह लिक्विड यहां से पास होते हुए यहां से देखो यह क्या हो रहा है यह पानी आ रहा है और जा रहा है और जा रहा है जिसके वाज़े से जितना भी गरम पानी से पास हो गया आएगा कर लेगा निकाल देगा कन्वेक्शन के माध्यम से ठीक है निकाल देगा पूरा और यह फिर कोड़ वाटर पंप के सहारे किसमें आ जाएगा इस चैंबर में आ जाए तो इसलिए तो जानते हो जब यह पानी निकाया जाता है रिलीज किया जाता है किसके अंदर नदियों के अंदर तो इसी के तो इसी के तो इलिफेक्ट है क्या इससे आपने बिजली बनाई मजा आया बिजली आई रोस्नी आई मजा आई तो जब सब कुछ आ गया तो हर एक चीज की डूल पेस होते हैं लाइफ में ठीक है अगर कोई चीज अच्छा बिहेव करें तो उसकी बुरा की बात करें सबसे पहला डिस इडवांटेज के ऐसे पहला जब इसके पानी को यहां से तो भी गरम ही रहता तो यह नहीं लगा आ पूर यह कंपनिया होती है कंपनी प्राइवीट कंपनिया होती है इनको एटमस्पेर से कोई वास्ता नहीं होता है, पैसे से मतलब है, जानते हो इसको चाहती तो इसको गरब थंडा नॉरॉलाइज करके वो पाए छोड़ सकती थी, लेकिन उनको थंडा करने में भी खड़ चाहेगा, आएगा ही आएगा, जाइटी वाता है, पैसे से लेगती इसको बाता है, लेकिन उप्योग नहीं करते हैं, प्राइवेट में तो कोई नहीं करते हैं, उपर इंडिया में घंटा नहीं कोई करता है, वो आन पेपर तुमको मिल जाएगा, यह सब चीज है, वाटर का लॉस्त होता है, प्लस इसकी जीवनी सकती खतम होती है, है, लाइफ, लाइफ जिसको कहते है, लाइफ पावर, वाटर इजल लिविंग फिंग, जैसे जानते हो, हम लोग किस चीज़ से बना हैं को मानना नहीं एकॉरिंग टू आवर फिलोसफी है, एंड सम वेदिक माइफलोर्जिस, हमारी जो पूरे का पूरे सरीर हो पंच तत् करें गया, यही बना रहे ना पांच तत्व, अब जब इन पांच तत्व के आप कॉंटेक में आएंगे न, आप हमेशा इनरजेटिक फिल करेंगे, कभी भी ट्राइ करना आप, आप गए ऑफिस में, चाहिए इस्कूल में, खूब मेहनत हुआ, खूब कारे हुआ, खूब मानने के बाद सारी थकान मिट जाएगी, जितने मित्री, भले ही कुछ समय के लिए ही आप कॉंसेंट्रेटिट होंगे, थुड़ा सा रिलेक्स फिल करेंगे, तो इस इस पावर आप कॉंटेक्ट आफ पंच तत्व, और सब उसी से बने हैं, तो जब भी आप कोई पंच तत ठीक, पानी, आग, आग को टच करो, इस समय आग इतना सुकून देगा आपको, अरे, जगा, किसी को जो छो, अग्यों का खरेंगे, अग्यों के लगा, लेकिन लेकिन जो लोग को नहीं डर लगता है वह चीज उसका फील करते हैं पुचाई से हमेशा एक अलग सही अनुबह होता है अब हमेशा अपने पराईड करते हैं एनर्जेटिक पिल करते हो कि तो I am the top of this world yeah माउंट एव दूदा दूदा जो सिप्लागे है शोई आपोल दिये ना अपसे इक्टेक्स के लूपर जागे खड़ा आपक प्राइट की अविद आपके जाएगा पैंजाट नो में पॉद माम भी गहें निची उदागे पैंजाट पिसलो माम आपके जाएगा अपके पिल्लिश्ट पठाँ रह्या थिम्न प्रीच जाएगा अमने तुम्झे मार लिएट कुछ करतो जीम्झेस मुल्स इस हैं दो काईगा तो दो बंदे और हैं आपने पूछी लिजिए ताइब जो तो नहीं को